नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि मंडे को यानी कि सेकेंड मई को मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। लेकिन उससे पहले disclaimer, video education learning purpose के लिए मेरी तरफ से कोई बात सेल का रिकमेंडेशन या कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं, मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है और ना ही सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट हूँ। जो भी एनएसई डाटा प्रोवाइड करता है उसको डिकोड करने की कोशिश करता हूँ कि मार्केट उस डाटा पे कैसे रिएक्ट कर सकती है। तो कुछ भी अगर आपने खरीदना बेचना हो तो अपने विवेक का इस्तेमाल कर लीजिए। और स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल marketswithsb में। और मेरे वह दोस्त जो फर्स्ट टाइम मेरे साथ जुड़ रहे हैं उनको बता दूं, मेरा नाम Sushant Bakshi है और मार्केट को डिकोड करना यही हमारा जो है काम है। अब ये मेरा Twitter हैंडल है marketswithsb. मेरे वह दोस्त जो फॉलो नहीं करते वो कर सकते हैं, क्योंकि जो डाटा शीट हम आगे स्टडी करेंगे वो यहाँ पे आपको जो है इस Twitter हैंडल से प्राप्त हो जाएगी। और यही मेरा Telegram चैनल भी है। इसके अलावा मेरे वह दोस्त जो इस Telegram चैनल को ज्वाइन ना कर पाएँ वो M W S B market with S B इस Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आ, दोस्तों जो मेरे पेड मेंबर्स हैं जिन्होंने ज्वाइन की थी सर्विस, उनको एक बात बताई गई थी, हालांकि पुट बाय नहीं एग्रेसिवली करने की सजेशन दी थी, लेकिन साथ ही एक बात बताया था कि ढाई बजे के बाद ध्यान रखेंगे, आ, जिस हिसाब से पुट जो है एक्यूमुलेट हो रही थी छत्तीस पाँच सौ की और सत्रह तीन सौ की। साथ ही ये भी बताया गया था कि यूएस मार्केट होल्ड कर रही हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि धमाका कर दें यूएस मार्केट। हमें मार्केट को ऊपर रखने के लिए दिन भर उसको ऊपर रखा गया और उसके बाद जो है उसको ऊपर रख के हमें जो है नीचे गिरा दिया गया। और यही भी एडवाइस दी गई थी कि शायद मंडे को सिनेरियो कुछ और ही हो और यूएस मार्केट अच्छी खासी नीचे ना बंद हो। बताया भी गया था क्यों हो सकती है, अमेजन के और एप्पल की गाइडेंस को लेके, और वही काम हुआ। यूएस मार्केट अच्छे खासे फिसलते नजर आए। आगे देखने की कोशिश करेंगे। इन सब के बीच में रिटेलर बुलिश पोजीशन लेके गया, बुलिश भी नहीं डबल बुलिश लेके गया, काल खरीदी है पुट बेची है। एफआईआई मिक्स व्यू लेके गए हैं, काल खरीदी है पुट बेची है। मंथली एक्सपायरी है तो दोनों तरफ काम करेंगे। आ प्रॉस नेगेटिव व्यू लेके गया, डीआईआई नेगेटिव व्यू लेके गया। नेट नेट बेसिस पे क्या हुआ है, retailer sixty four thousand eight ninety two contract long side पे है, fifty thousand seven twenty eight contract DII short side में है। कुछ लॉन्ग ऐड किए हैं, कुछ उन्होंने शॉर्ट भी ऐड किए हैं। एफआईआई ने भी कुछ लॉन्ग ऐड किए हैं, कुछ शॉर्ट क्लोज किए हैं। Twenty seven thousand three ninety eight contract ये शॉर्ट साइड पे है। और प्रास कोई ज़्यादा हलचल नहीं हुई, thirteen thousand two thirty four contract इनके पास है। कॉल साइड में twenty eight thousand one thirty four contract retailer के पास है। लॉन्ग साइड में आगे एक लाख सत्ताईस हज़ार कंट्रैक्ट जो है एफ आई आई के पास है। डी आई आई नंबर में चेंज नहीं है और प्रास one lakh fifty six thousand five hundred nine contract जो है ये शॉर्ट साइड में है। प्रास जो है सप्लाई करते हुए नजर आए। तीन लाख चौतालीस हज़ार रिटेलर जितनी पुट बेची है तीनों बड़े प्लेयर्स के पास है। Three lakh forty four thousand first day first show खेला और अच्छी खासी पुट एक लाख बारह हज़ार कंट्रैक्ट जो है इन्होंने बेचे। बाईस हज़ार कंट्रैक्ट जो है डी आई ए के पास है। टू लाख सेवेंटी सेवन अच्छी खासी पुट जो है एफ आई आई ने भी क्यूमुलेट की, बासठ हज़ार आठ सौ पंद्रह कंट्रैक्ट और चालीस हज़ार contract forty four thousand contract प्रास के पास भी हैं। Stock future thirteen lakh forty one thousand एक ही दिन में कई शतक। I L I C का I P O आ रहा है, रिटेलर को लग रहा है मार्केट बुलिश है और टोन भी यही है। एल आई सी के I P O भी, भी चर्चा करूंगा। रिलायंस को शॉर्ट नहीं करना, दो स्पेशल वीडियो भी जो है इस पे बनाऊंगा आ, जो आज और कल में जो है पोस्ट करने की कोशिश करूंगा। रिलायंस को क्यों शॉर्ट नहीं करना इंपॉर्टेंट है, काफ़ी डेवलपमेंट चल रही है रिलायंस में, तो उसके साथ पंगा नहीं लेना चाहिए आपको। डी आई आई सोलह लाख इकतालीस हज़ार sixteen lakh forty one thousand contract short side में है। इन्होंने भी दबा के माल बेचा। एक लाख दस हज़ार एफ आई आई के पास कंट्रैक्ट है, नंबर इन्होंने कम किया। One lakh eighty nine thousand contract जो है प्रॉस के पास लॉन्ग साइड में है। आ, तो दोस्तों आप जो है मई के पेड ग्रुप में भी जुड़ सकते हो अगर आप जुड़ना चाहो, सिंपल सा वन थाउजेंड रुपीज़ पे करके। आप बाकी पैरामीटर क्या इंडिकेट करें एक बार वो भी देखते हैं। F I I three thousand six hundred forty eight contract जो है three thousand six hundred forty eight crore की सेलिंग की है। डी आई आई ने अच्छी खासी बाइंग की है तीन हज़ार चार सौ नब्बे करोड़ की। और एस जी एक्स तकरीबन एक सौ साठ सत्तर पॉइंट नीचे दिखा रहा है। यूएस मार्केट भी अच्छे खासे नीचे बंद हुए हैं। यूरोपियन चौदह दो सौ पाँच से तेरह नौ सौ ढाई सौ पॉइंट नीचे, ये भी नीचे गए हैं। और बाकी वर्ल्ड मार्केट का भी यही हाल है, दो दो ढाई ढाई परसेंट ब्राज़ील नीचे है, ढाई सौ तीन सौ पॉइंट जो है हैंग सेंग भी दिखा रहा है। मतलब मैक्सिमम मार्केट जो है वो नीचे की तरफ जो है नेगेटिव क्लोजिंग दिए हुए हैं। अब चलते हैं ऑप्शन चेन पे। सत्रह हज़ार एक सौ दो ये निफ्टी ने होल्ड किया है और यहाँ पे क्लोजिंग दिया, तो सीधा सत्रह एक सौ पे चलते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, अब इंपॉर्टेंट है सत्रह तीन सौ पे ये पुट जो है ये कैरी हुई है और सत्रह तीन सौ पचास, चार सौ, इवन पाँच सौ की भी पुट जो है राइट हुई है। ऊपर तक हल्की हल्की हर जगह आपको पुट राइट नज़र आएगी। और ये पुट खरीदी किसने है, एफ आई आई ने, आप ऐसा मान के चल सकते हैं। मतलब तीनों बड़े प्लेयर्स के पास पुट है, राइट की है रिटेलर्स ने, शॉर्ट हैंड वीक हैंड जो है वो शॉर्ट साइड में है। सत्रह एक सौ पे इक्यावन हज़ार कंट्रैक्ट ऐड हुए हैं फ्रेश, ये इसके नीचे आएगी तो ये दबाव, ये दबाव तो है ही है। और ये अनवाइंडिंग नहीं हुई। मेरा कंसर्न था इसकी अनवाइंडिंग, जो मैंने जिक्र भी किया था अपने उस पर आ, तो यहाँ पे अनवाइंडिंग नहीं देखने को मिली और ऊपर भी आपको अनवाइंडिंग कहीं देखने को मिल, नहीं मिली, हर जगह एडिशन है। सत्रह हज़ार एक सौ पे अच्छा एडिशन है, सत्रह हज़ार पे भी तेईस हज़ार कंट्रैक्ट जुड़े हैं। तो यहाँ पे जो है अभी अच्छी खासी जो है माहौल बना हुआ है और सत्रह हज़ार के नीचे अगर एक बार काम करना शुरू कर दे तो प्रेशर अच्छा खासा आ सकता है। कैसे आ सकता है? अस्सी हज़ार कंट्रैक्ट ही है, अस्सी ये हैं, चालीस ये हैं, मोटा माटी आप पकड़ के चलो आ, दो लाख एक करोड़ शेयर यही है और ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा प्रेशर है। लेकिन एक करोड़ डेढ़ करोड़ शेयर मार्केट में आप कहते कुछ नहीं है, तो इसीलिए यहाँ पे क्या होगा, अभी मार्केट अगर नीचे आई तो और भी अनवाइंडिंग हो और भी एडिशन हो सकता है। रिटेलर है उसको लग रहा है मार्केट ऊपर खींच के ले ही जाएंगे। और कॉल साइड में रिटेलर ने कॉल खरीदी है सत्रह एक हज़ार एक सौ पे पचपन हज़ार कंट्रैक्ट है, दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ। तो आप ये मान के चल सकते हैं ये जो राइटिंग है यहाँ पे क्रॉस करके गया। अब ऊपर रेजिस्टेंस कहाँ पे है, सत्रह दो सौ पे ही तिरपन हज़ार कंट्रैक्ट और सरप्राइजिंगली सत्रह एक सौ पे पचपन हज़ार कंट्रैक्ट जुड़े हैं। तो कल अगर गैप डाउन मिल जाता है तो आप देखोगे मार्केट अगर गैप डाउन हो के सत्रह हज़ार के नीचे अगर काम करना शुरू कर दे, सत्रह हज़ार पचास, सत्रह हज़ार के नीचे, तो जो अगला लेवल है वो सोलह आठ सौ पचास, आठ सौ की रेंज में मार्केट जा सकती है। तो यहाँ पे आपको नज़र रखनी चाहिए। जो सपोर्ट है, सपोर्ट पहली सत्रह हज़ार पे, और अगर सत्रह हज़ार ब्रेक कर गई तो उसके नीचे एक बार नज़र मारते हैं कहाँ पे सपोर्ट है। उसके नीचे जो है मीनिंगफुल सपोर्ट कहीं नज़र आती है तो वो सोलह आठ सौ पे आती है। और एक चीज़ और आपको समझनी चाहिए, बार बार जो है तीन चार बार इस पॉइंट को नॉक कर चुकी है। तो दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि अगर थोड़ा सा प्रेशर और वर्ल्ड मार्केट से आए तो इस बार मार्केट इसके नीचे भी जाएगी और फिर सोलह हज़ार पाँच सौ की तरफ भी जा सकती है। हालांकि एल आई सी का I P O है, थोड़ा सा कोशिश करेंगे बड़े प्लेयर्स होल्ड करने की, बट इंपॉर्टेंट लेवल पे अगर वर्ल्ड मार्केट ने सपोर्ट दे दिया, सब कुछ ठीक रहा, तो मार्केट अठारह हज़ार की तरफ भी बढ़ने की इस महीने कोशिश कर सकती है। इस पे भी आपको ध्यान रखना चाहिए। आ, तो जो रेंज रह सकती है सत्रह हज़ार, अगर सत्रह हज़ार ब्रेक होता है यहाँ पे क्या एक्शन होता है वो देखना है। और अगर गैप डाउन ही हमें तीन सौ पॉइंट का मिल गया तो उस केस में क्या करेंगे, पंद्रह मिनट पहले वेट करेंगे, मार्केट ओवरसोल्ड लेवल के आसपास आएगी और वहाँ पे हम एक बार के लिए कॉल बाय करने की चेष्टा कर सकते हैं। सोलह आठ सौ एक लेवल है जहाँ पे आपकी नज़र होनी चाहिए। तो जो ब्रॉडर रेंज है वो सोलह आठ सौ, ये भी आपको हाथ में पकड़ के चलनी चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से कमजोरी हुई है, जिस हिसाब से हमारी मार्केट परसों गई है, जिस हिसाब से सब कुछ हुआ है, और जिस हिसाब से एफ आई ए ने पुट खरीदी है, और जिस हिसाब से मार्जिन्स पे अभी आ, कुछ नया रूल जो है वो मंडे से जो लागू होने की बात की जा रही है, इन सारी चीज़ों डेवलपमेंट्स को देखें तो अगर मार्केट कमज़ोर होगी तो मुझे सरप्राइज़ नहीं होगा। और एफ रिटेलर ने स्पेशली जिस हिसाब से लॉन्ग क्रिएट किए हैं वो थोड़ा जो है चिंता का विषय है। तो सोलह आठ सौ के आसपास इंट्रा अगर हम बाय करें तो एक बार के लिए आठ सौ पचास नौ सौ इस लेवल में हमें हल्के हो जाना चाहिए। आ, सत्रह हज़ार अगर गया तो अगला लेवल सोलह आठ सौ यहाँ पे आपकी नज़र होनी चाहिए। और ऊपर के लिए फिर सत्रह एक सौ रेजिस्टेंस बन जाएगा और सत्रह एक सौ तीस और पचास के ऊपर निकली तो नेक्स्ट लेवल जो है सत्रह दो सौ हो सकता है। तो जो ब्रॉडर रेंज है वो सोलह आठ सौ आठ सौ पचास से लेके सत्रह हज़ार दो सौ ये रेंज जो है कल के लिए मार्केट की रह सकती है। अब चलते हैं banknifty. Banknifty ने भी काफ़ी कमजोरी दिखाई है, छत्तीस हज़ार अट्ठासी, थर्टी सिक्स एटी एट, और सरप्राइजिंगली रिजल्ट अच्छे, मार्केट में गिरावट। काफ़ी बैंकिंग शेयर हैं जिनकी अच्छी पिटाई होगी। एक्सिस बैंक हर जगह बताया जा रहा था कि एक्सिस बैंक को खरीदो, इवन अनिल सिंघवी की भी सजेशन थी आ, कि रिज़ल्ट अच्छे आ सकते हैं, लेकिन अब अच्छा किसको बोलें, आ, अच्छे की होप में सभी अच्छे बन जाते हैं, सभी अच्छे जो है वो बड़े प्लेयर्स को चाहिए। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा जो है अनवाइंडिंग आपको देखने को मिली है, लेकिन यहाँ पे भी छत्तीस पाँच सौ पे अच्छे एडिशन है। अब इनको कहाँ तक निचोड़ा जाएगा, वो लेवल एक आता है पैंतीस पाँच सौ, और अगर गैप डाउन में अगर पैंतीस पाँच सौ नीचे की तरफ खुल जाता है एक बार के लिए रिस्क और बढ़ जाएगी, फिर उस केस में पैंतीस दो सौ जो नेक्स्ट लेवल है वहाँ तक मार्केट जा सकती है। पैंतीस पाँच सौ पे एक हल्की सी सपोर्ट है, अगर नीचे की तरफ आती है फिर उस केस में आप देखोगे छत्तीस हज़ार ही रेजिस्टेंस बनने की कोशिश करेगा। और अगर किसी कारणवश गैप अप हो जाती है छत्तीस चार सौ पाँच सौ की रेंज में, तो इस केस में आप पुट लेने की कोशिश कर सकते हो। banknifty का डाटा फिलहाल कम है एज़ कंपेयर टू निफ्टी, लेकिन छत्तीस पाँच सौ पे अच्छी राइटिंग है, छत्तीस चार सौ इवन छत्तीस हज़ार पे आप देखिए फ्रेश ग्यारह हज़ार कंट्रैक्ट जुड़े हैं। हालांकि छत्तीस हज़ार सपोर्ट का काम कर सकता है, लेकिन अगर गैप डाउन हो गया तो उस केस में छत्तीस हज़ार ही जो है वो रेजिस्टेंस का काम करेगा। उस केस में पैंतीस पाँच सौ पहला लेवल, उस उसके बाद पैंतीस पाँच सौ पे एक्टिविटी हमें थोड़ी वॉच करनी पड़ेगी कि क्या यहाँ पुट में अनवाइंडिंग होती है, यहाँ पुट में अनवाइंडिंग होती है। ये अनवाइंडिंग आपको दो लेवल्स में नज़र रखनी चाहिए। अगर यहाँ पे अनवाइंडिंग हो गई और यहाँ पे भी अनवाइंडिंग चालू हो गई पैंतीस पाँच सौ पे, तो उस केस में मार्केट और भी नीचे के लेवल ओपन करेगी। फिर उस केस में पैंतीस दो सौ पैंतीस हज़ार पे आपको नज़र रखनी चाहिए। और अगर कमज़ोर हुई तो banknifty भी कल कमज़ोर हो सकती है, लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात है, ऊपर की तरफ जो है वो डाटा कम है, तो अगर रिकवरी आएगी, मार्केट ऊपर की तरफ चलना शुरू होगी नीचे के लेवल से, ओवरसोल्ड लेवल से, तो banknifty जो है कहीं ना कहीं फर्स्ट साइन दिखाएगी रिकवरी का, तो उस पर भी आपको नज़र रखनी चाहिए, इंपॉर्टेंट लेवल्स पे भी नज़र रखनी चाहिए। और पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार दो सौ के आसपास अगर मौका मिलता है तो एक बार के लिए कॉल बाय करनी चाहिए। दोस्तों फर्स्ट डे फर्स्ट शो था जो कल आपने देखने को मिला। तो बड़े प्लेयर्स जब भी कोई पोजीशन अपनी बनाते हैं मंथली एक्सपायरी के हिसाब से, तो वो फर्स्ट डे पे जो है अपने प्लानिंग करते हैं। अब कल यहाँ पे पुट्स एक्यूमुलेट हुई हैं, ये भी है, यहाँ पे भी है और हल्की सी यहाँ पे भी है। तो देखना पड़ेगा कि banknifty की जो है कल की एक्टिविटी क्या रहती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट ने ऊपर आना हुआ तो नीचे से ऊपर की तरफ घूम सकती है। लेकिन उस सब के बीच में सेकंड कल है, थर्ड और फोर्थ फेडरल रिजर्व की जो मीटिंग है, जो बताया जा रहा है यूएस में ब्याज दरें बढ़ने का, वो तीन और चार को है। तो अगर अग्रेसिव बैट नहीं भी लोगे तो वो भी बढ़िया रहेगा और इस चीज़ पे भी आपको जो है देखना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए तीन और चार को मद्देनज़र रखते हुए। और अगर कोई इंट्रा में करना इंपॉर्टेंट लेवल के पास कर सकते हो, और जो भी करना है जैसे भी करना है वो तीन चार के बाद करो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि अगर यूएस से दबाव आया तो एक गोता अच्छा मार्केट जो है वहाँ की खा सकती है। अभी जितनी वॉलाटिलिटी यूएस मार्केट में देखने को मिली है उस हिसाब से हमारी मार्केट बड़ी बेटर है, और हमारी बेटर है इसका मतलब हमारी जो जाने के गो गोवा गॉन वो चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ये चीज़ें जो है आपको जो मई में स्पेशली ध्यान में रखनी चाहिए। ऐसा ना हो कि मई महीना भी अप्रैल और मार्च की तरह जो है सबसे बेकार महीना साबित हो। आ, मेरे वह दोस्त जो यहाँ पे कंक्लूड करने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ। मेरे वह दोस्त जो जी और आ, अनिल सिंघवी को फॉलो करते हैं, अप्रैल में भी जब उनकी मंथली कमेंट्री थी फर्स्ट डे की, वो बड़ी बुलिश थी कि इतना बड़ा अप्रैल ऐसा हुआ, इतने सालों में ऐसा हुआ, और मई में भी उन्होंने यही जारी रखा। Sell in May and go away, ये एक कहावत बनी हुई है। आ, कई सालों से हम देखते आ रहे हैं, ये सही भी होती है, बट टीवी चैनलों का काम है हमें बुलिश बनाए रखना। तो वहाँ से बुलिश ना होते हुए हम अपने डाटा से बुलिश होंगे और अपने डाटा से बीरिश होंगे। अभी जो डाटा कल का फॉर्म हुआ है वो बीरिशनेस की तरफ जो है पॉइंट आउट कर रहा है। देखते हैं एक दिन हो कि मंडे को डाटा कैसे शेप अप होता है। तो इंपॉर्टेंट लेवल जो है वो पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार दो सौ है। ऊपर की तरफ फिर पैंतीस पाँच सौ पहला पॉइंट बनेगा रेजिस्टेंस का, और उसके बाद छत्तीस हज़ार पॉइंट बन जाएगा। तो मार्केट के लिए छत्तीस हज़ार निकालना थोड़ा सा फिर क्रॉस करेगा। अब देखते हैं फर्दर कल डाटा मार्केट कैसे ओपन होती है और शेप अप कैसे होता है, और गैप अप हो जाएगा तो उस केस में हम क्या करेंगे, एक बार के लिए पुट जरूर ट्राई करेंगे। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूँ। मेरे वह दोस्त जो फर्स्ट टाइम मेरे साथ जुड़े हैं उनको बता दूं कि अगर वह किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने अच्छे जो डिस्काउंट ब्रोकर हैं UPSTOX, S S online, उनका लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हो। हो सके तो एक बात के लिए डिटेल भी मेरे साथ जरूर शेयर कर लेना। इसी के साथ वीडियो करता हूँ ख़त्म। नमस्कार, जय हिंद।